कोई भी लैंग्वेज के लिए आपको कोई भी क्लास करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जो एप्लीकेशन में आप कोई भी लैंग्वेज ऑनलाइन सीख पाओगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। हम हमारे मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर जाते हैं। फ्रेंड्स, हम हमारे मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर आ गए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम यहाँ से प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। फ्रेंड्स, प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सर्च बार में सर्च करते हैं D O D U O Lingo, L I N G O. Friends, Duolingo लिखने के बाद सर्च के बटन पर क्लिक करते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पर ये एप्लीकेशन है। फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन का लोगो कुछ ऐसा है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब ये एप्लीकेशन को हम इंस्टॉल के बटन पर क्लिक करके इंस्टॉल करना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना शुरू कर दिया है। फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन 14.19 एम बी की है। तो फ्रेंड्स, ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गई है। तो चलिए अब हम हमारे मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर चले जाते हैं। यहाँ से फ्रेंड्स, हम हमारे मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर आ गए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब ये एप्लीकेशन को हम ओपन करते हैं। फ्रेंड्स, मोबाइल फ़ोन के होम स्क्रीन पर ये एप्लीकेशन कुछ ऐसी दिखती है। तो फ्रेंड्स, मैंने ये एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। तो फ्रेंड्स, एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं। फ्रेंड्स, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से जो भी लैंग्वेज सीखनी हो, यहाँ पर आपको सब लैंग्वेजेस मिल जाएंगी। यहाँ पर इंग्लिश है, Spanish, French, German, Italian, Japanese, Chinese, Russian, Korean. Friends, यहाँ पर आपको सब लैंग्वेजेस मिल जाएगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर मोर पे क्लिक करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर सब लैंग्वेजेस आपको मिल जाती है। तो फ्रेंड्स, अभी मैं आपको इंग्लिश पे क्लिक करके इंग्लिश कैसे लर्न करते हैं वो मैं आपको सिखाता हूँ। ओके पे क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इंग्लिश को सीखने के लिए ओके पे क्लिक किया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें आगे बढ़े उस पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर लिख के आ रहा है क्वेश्चन, आपको हमारे बारे में कैसे पता चला। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है सोशल मीडिया। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा है आप इंग्लिश क्यों सीखना चाहते हैं। फ्रेंड्स, आपको अगर नौकरी के लिए इंग्लिश सीखना तो आप नौकरी सिलेक्ट करिए। फ्रेंड्स, अगर आपको परिवार और दोस्तों के लिए सीखना चाहते हो तो आप परिवार और दोस्त को सिलेक्ट कर सकते हो, या फिर आपको कहीं आपको आउट ऑफ इंडिया घूमने जाना, ट्रैवल करना तो यात्रा पे क्लिक करके यात्रा को सिलेक्ट कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपको पढ़ाई के लिए इंग्लिश सीखना है तो आप पढ़ाई पे क्लिक कर सकते हो। और फ्रेंड्स, अगर आपको अन्य यानी कि इसमें आपको ऑप्शन नहीं है और आपको कुछ और के लिए सीखना है इंग्लिश तो आप अन्य पे भी सिलेक्ट कर सकते हो। फ्रेंड्स, आपको समझाने के लिए मैं अन्य पे सिलेक्ट करता हूँ। और फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा है एक लक्ष्य चुने। फ्रेंड्स, अगर आपके पास 20 मिनट तक का रोज़ का समय है कि आपको 20 मिनट आपको इंग्लिश सीखना हो तो आप 20 मिनट पे क्लिक कर सकते हो।
अगर फ्रेंड्स आपके पास 15 मिनट है तो आप 15 मिनट पर क्लिक कर सकते हो, रोज़ के 15 मिनट, यानी कि अगर आपने 10 मिनट या फिर 5 मिनट सिलेक्ट किया है तो रोज़ के 5 मिनट आपको सिखाया जाएगा ये इंग्लिश। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर 15 मिनट सिलेक्ट कर लेता हूँ, यानी कि मैं रोज़ के 15 मिनट ये इंग्लिश सीखूंगा। फ्रेंड्स आपको जितना भी टाइम सिलेक्ट करना हो वो टाइम सिलेक्ट करने के बाद आगे बढ़े, उस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर लिख के आ रहा है अपना रास्ता चुने। तो यहाँ पर है पहली बार अंग्रेजी सीख रहे हैं। और, और फ्रेंड्स दूसरा ऑप्शन है पहले से थोड़ी अंग्रेजी जानते हैं। फ्रेंड्स यानी कि अगर आप, आप यानी कि अगर आपको थोड़ी पहले से इंग्लिश आती है, यानी कि जैसे how are you, what are you doing, तो फ्रेंड्स आपको पहले से थोड़ी अंग्रेजी जानते हैं उस पर क्लिक करना है। और फ्रेंड्स आपको कुछ भी नहीं आता इंग्लिश में तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है पहली बार अंग्रेजी सीख रहे हैं। फ्रेंड्स आप जैसे उस पर क्लिक करोगे यहाँ पर लिख के आ रहा है घर का अनुवाद चुने। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हाउस लिखा हुआ उस पर क्लिक करके चेक करें, उस पर क्लिक करना है।
House.
फ्रेंड्स आप कुछ भी क्लिक करोगे तो उसके पीछे ये एप्लीकेशन आपको उसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में वो भी बोल के बताएगी। तो फ्रेंड्स मैं कार पे सिलेक्ट करता हूँ।
Car.
तो फ्रेंड्स आपने सुना कि ये एप्लीकेशन आपको बोल के भी बताती है कि इसको क्या बोला जाता है। तो फ्रेंड्स वापस मैं हाउस पर क्लिक करता हूँ, आप ध्यान से सुनेगा, ये एप्लीकेशन आपको बोल के भी बताती है कि इसको क्या बोलते हैं।
House.
तो फ्रेंड्स आपने सुना। फ्रेंड्स आपको कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट करना है तो फ्रेंड्स अब चेक करें, उस पर क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लिख के आ रहा है बढ़िया काम, यानी कि हमने ये ऑप्शन का एक क्वेश्चन का राइट आंसर बोला है। फ्रेंड्स अब क्लिक करते हैं आगे बढ़े पे। फ्रेंड्स यहाँ पर गाड़ी का अनुवाद चुने क्वेश्चन है, गाड़ी को कार बोलते हैं, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं टी पे क्लिक करता हूँ कि हम देखते हैं कि अगर हम रॉन्ग आंसर सिलेक्ट करते हैं तो ये एप्लीकेशन क्या करती है।
Car. T.
तो फ्रेंड्स मैंने टी को सिलेक्ट किया और चेक करे पे क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सही उत्तर भी बोल देते कार, तो सही उत्तर कार है, यानी कि अगर आपका आंसर रॉन्ग है तो आपको यहाँ पर आ जाएगा कि इसका टी नहीं होता, इसका गाड़ी का अनुवाद कार होता है। तो फ्रेंड्स अभी हम आगे बढ़े पे क्लिक करते हैं।
My house.
फ्रेंड्स यहाँ पर लिख के आ रहा है इस वाक्य का अनुवाद करें, यहाँ पर लिखा, यहाँ पर लिखा हुआ है my house, तो यहाँ पर हमें से हिंदी में क्या बोलते हैं वो लिखना है my house. तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम हिंदी में बोलते हैं मेरा घर। तो फ्रेंड्स मेरा घर मैंने लिख दिया और चेक करे पे क्लिक करते हैं। तो फ्रेंड्स अति उत्तम, यानी कि ये आंसर हमारा राइट है। दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, यहाँ पर लिखा आ रहा है मेरा का अनुवाद चुने, तो यहाँ पर हम रॉन्ग आंसर सिलेक्ट करते हैं देखने के लिए कि रॉन्ग आंसर, अगर हम रॉन्ग आंसर सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर क्या आंसर आता है। तो फ्रेंड्स मैंने कार को सिलेक्ट किया और चेक करे पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर भी फ्रेंड्स वही सेम, यानी कि अगर आपने रॉन्ग आंसर सिलेक्ट किया तो यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि इसका आंसर कार नहीं होता, इसका आंसर my होता है। तो फ्रेंड्स अभी हमें क्लिक करना है आगे बढ़े।
Your car is big.
और फ्रेंड्स अगर आपको कोई भी वर्ड का अनुवाद पता नहीं चलता तो आप ऐसे क्लिक करके भी कोई भी वर्ड पे अगर आप क्लिक करते हो तो उसका अनुवाद क्या होता है हिंदी में वो भी आपको यहाँ पर बता देता है। मैं योर पे क्लिक करता हूँ तो फ्रेंड्स your का अनुवाद होता है तुम, तुम्हारी।
Your.
आप, आपका, तू, तेरा। तो फ्रेंड्स कार पे क्लिक करते हैं।
Car.
फ्रेंड्स कार का अनुवाद होता है गाड़ी, गाड़ी को। और फ्रेंड्स बिग पे क्लिक करते हैं।
Big.
बिग का अनुवाद होता है बड़ी, बड़ी और बड़े। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लिख के आ रहा है योर कार इज़ बिग. तो यहाँ पर मैं हिंदी में लिख देता हूँ तुम्हारी गाड़ी बड़ी है, बड़ी है। फ्रेंड्स ये लिखने के बाद, सेंटेंस लिखने के बाद चेक करें पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर अच्छी तरह किया। तो फ्रेंड्स ये आंसर भी राइट है। फ्रेंड्स ऐसे ही आप कोई भी लैंग्वेज सीख सकते हो ये एप्लीकेशन से। तो फ्रेंड्स ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंड्स बेल आइकन दबाने का याद रखना।